हेलो दोस्तों, स्वागत है genius himansh में। आज हम बीपीएससी थ्री को लेके और सक्षमता परीक्षा के दूसरे चरण को लेके एक BIG UPDATE लेके आए। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए इसमें स्टार्ट करते हैं कि आज कौन सी बिग न्यूज़ है। देखिए, परीक्षा केंद्र पर प्रवेश पत्र में सुधार को दे के घोषणा पत्र। बिहार लोक सेवा आयोग के तीसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति भर्ती परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को प्रवेश पत्र में सुधार के लिए घोषणा पत्र देना होगा। अब परीक्षा 15 मार्च को होगी। ADMIT CARD जारी कर दिया गया है। BPSC ने कहा है कि कुछ अभ्यर्थियों का उनके द्वारा ऑनलाइन आवेदन में अपलोड किए गए फोटो और हस्ताक्षर का इमेज अस्पष्ट, अपठनीय और रिक्त है। ऐसे अभ्यर्थी निर्धारित तिथि यानी 15 मार्च को संबंधित परीक्षा केंद्र पर साक्ष्य के साथ पहुंचेंगे और अभ्यर्थी वेबसाइट W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in पर उपलब्ध घोषणा पत्र को पूर्ण रूप से भरकर उनके निर्दिष्ट स्थान पर किसी राजपत्रित पदाधिकारी से अभिप्रमाणित रंगीन फोटो चिपकाएंगे एवं निर्दिष्ट स्थान पर अपना हस्ताक्षर हिंदी और अंग्रेजी में करेंगे। राजपत्रित पदाधिकारी से अभिप्रमाणित दो रंगीन फोटो में से एक फोटो अभ्यर्थी अपने ई प्रवेश पत्र में निर्दिष्ट स्थान के बगल में चिपकाएंगे और दूसरा फोटो ई प्रवेश पत्र के कार्यालय प्रति में संबंधित परीक्षा केंद्र पर केंद्राध्यक्ष के समक्ष चिपकाएंगे। पहचान के लिए आधार कार्ड लाना सुनिश्चित करेंगे और केंद्राधीक्षक की ओर से सभी कागजात एवं फोटो का मिलान करने के बाद ही उन्हें अपने केंद्र पर परीक्षा में सम्मिलित होने की अनुमति दी जाएगी। और देखिए, दूसरे चरण की जो सक्षमता परीक्षा है उसके बारे में क्या बताया गया है कि दूसरे चरण की जो सक्षमता परीक्षा होगी वो ऑफलाइन हो। बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक संघ ने दूसरे चरण की सक्षमता परीक्षा ऑफलाइन कराने की मांग की है और रविवार को प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक के बाद प्रवेश सॉरी प्रदेश अध्यक्ष प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक सॉरी प्रदेश अध्यक्ष अमित विक्रम और महासचिव बलवंत सिंह ने संयुक्त रूप से बयान जारी कर यह मांग की है कि उन्होंने कहा है कि पहली बार सक्षमता परीक्षा ऑनलाइन हुई थी, इस कारण सवा लाख से अधिक शिक्षकों ने सक्षमता परीक्षा का फॉर्म नहीं भरा, उन्हें ऑनलाइन परीक्षा देने में कठिनाइयाँ हो रही है। देखिए, जो सक्षमता परीक्षा हो रही थी फर्स्ट चरण वो ऑनलाइन हुई है, पर अब शिक्षक चाहते हैं कि दूसरा चरण ऑफलाइन हो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षक पेपर दे सके। तो ऐसी ही और अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।